हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। कौन कौन सी न्यूज़पेपर में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है एजुकेशन संबंधित, उन सारी न्यूज़ को हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले सभी लोगों को गुड मॉर्निंग और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम से स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपनी न्यूज़ की तरफ। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब तो जरूरी करना है, जल्दी से करिए सब्सक्राइब। चलिए बढ़ते हैं अगले आगे न्यूज़ की तरफ। सबसे पहले न्यूज़ जो है वो पीटी परीक्षा को लेकर के है कि पीटी परीक्षा में जो है 27 लाख अभ्यर्थियों ने जो है पंजीकरण करा लिया है और उम्मीद ये जताई जा रही है कि इसका जो पेपर है वो अगस्त में करा लिया जाएगा। आज के अमर उजाला न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ न्यूज़ जो है निकल कर आई है। चलिए हम लोग थोड़ा सा इसको पढ़ लेते हैं। यहाँ पर लिखा है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के लिए पंजीकरण की प्रक्रिया सोमवार को खत्म हो गई। इसके लिए छब्बीस लाख पंचानवे हज़ार पाँच सौ उनतालीस अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया है। पीटी अगस्त में कराई जा सकती है। तो जो चांसेस बन रहे हैं अगस्त में कराई जाने की, और एक दिन मैंने वीडियो भी बनाया था और मैंने ये भी कहा था कि इसका जो एग्जाम है वो अगस्त के अराउंड ही हो पाएगा, या तो अगस्त में या तो सितंबर के फर्स्ट वीक में। तो अगस्त में इसके चांसेस बन रहे हैं। फिर लिखा, आयोग ने दोपहर साढ़े तीन बजे पीटी के लिए रजिस्ट्रेशन शुल्क जमा करने और अंतिम रूप से आवेदन जमा करने जाने की स्थिति की समीक्षा की। आयोग के चेयरमैन प्रवीण कुमार ने बताया कि पीटी के लिए रजिस्ट्रेशन करने और अंतिम रूप से आवेदन जमा करने वालों की संख्या में भारी अंतर है। नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर की रिपोर्ट के मुताबिक यह अंतर विभिन्न बैंकों से आवेदन शुल्क अंतरण से लगने वाले समय के कारण है। अब यहाँ पर एक चीज़ और भी यहाँ पर दिया गया है कि सब कुछ ठीक रहा तो दिसंबर तक नौकरी, अगर सब कुछ उम्मीद के मुताबिक रहा तो द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली से अभ्यर्थियों को विभिन्नता चुनाव से पहले दिसंबर तक नौकरी मिल सकती है। लिखित परीक्षा अगस्त तक होने पर अक्टूबर तक मुख्य परीक्षा कराई जा सकती है। दरअसल पीटी में ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न होने से रिजल्ट देने से अधिक समय नहीं लगेगा। फिर यहाँ पर लिखिए कि तीस हजार पदों के लिए हो सकती है पहली मुख्य परीक्षा। आयोग समान अर्हता वाले पदों के लिए एक साथ विज्ञापन निकालकर मुख्य परीक्षा कराएगा। अनुमान के मुताबिक पहला विज्ञापन बाईस से तीस हजार पदों के लिए हो सकता है। मुख्य परीक्षा में केवल वे अभ्यर्थी ही आवेदन कर पाएंगे जिन्होंने पीटी में उत्तीर्ण यानी पीटी जिन्होंने उत्तीर्ण की है। तो एक अच्छी अपडेट है मॉर्निंग का। अगर ये अपडेट अच्छी लगी हो तो प्लीज़ जो है लाइक जरूर करिएगा। और बाकी बढ़ते हैं हम लोग अपनी अगली क्वेश्चंस की तरफ, सॉरी अगला जो हम लोगों का न्यूज है आज की, लिखा है इसमें बहुविकल्पीय नहीं विस्तृत उत्तरीय हो पेपर। ये न्यूज कहाँ से है? ये न्यूज है गोरखपुर डीडीयू से, और ये जो न्यूज है ये हिंदुस्तान न्यूज़पेपर की है और आज ही की डेट की न्यूज़पेपर में है। लिखा है डीडीयू में प्रस्तावित वार्षिक परीक्षा के नए पैटर्न का छात्र विरोध कर रहे हैं। नए पैटर्न में बहुविकल्पीय सवाल होंगे जिनका जवाब ओएमआर सीट पर देना होगा। छात्र इसकी बजाय वस्तुनिष्ठ या विस्तृत उत्तरीय सवालों वाले प्रश्न पत्र को तरजीह दे रहे हैं। वही इसी प्रश्न पत्र का पर परीक्षा देने चाहते हैं। छात्रों ने कहा कि नया पैटर्न खतरनाक है, इस आधार पर पढ़ाई ही नहीं हुई है। पढ़ाई विस्तृत उत्तरीय पैटर्न पर हुई है, अब परीक्षा बहुविकल्पीय पैटर्न पर होगी, इसमें असफल होने का खतरा है, सही मूल्यांकन नहीं हो सकेगा। इस प्रदर्शन की अगुवाई वरिष्ठ छात्र नेता नितेश मिश्रा ने की। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण जैसी विकट परिस्थिति चल रही है, ऐसे में छात्रों को परीक्षा कराए कराने के बजाय प्रमोट करना चाहिए था।
विश्वविद्यालय प्रशासन जबरन परीक्षा करा रहा है, उस पर भी विश्वविद्यालय प्रशासन नए पैटर्न से परीक्षा कराना चाहता है। यूथ कांग्रेस के प्रदेश सचिव अनिल दुबे, निखिल उपाध्याय, अविनाश पांडे। तो कहने का मतलब है इतने सारे लोगों ने जो है विरोध किया है और ये कहा है कि जब हम लोगों ने तैयारी जो है विस्तृत उत्तरीय प्रश्नों के आधार पर की है तो बहुविकल्पीय प्रश्न क्यों कराया जा रहा है। ऐसे में जो है सही मूल्यांकन नहीं होगा और हम लोगों ने जो तैयारी की है उस हिसाब से जो है हम लोग पेपर नहीं दे पाएंगे और असफल होने के चांसेस भी ज़्यादा हो जाते हैं। और ये बात तो बिल्कुल सही है, अगर साल भर कोई बच्चा जो है अपना जो है एकदम विस्तृत उत्तरीय की तैयारी कर रहा है, उसी की नोट्स तैयार कर रहा है, तो फिर अचानक अगर आप ऑब्जेक्टिव दे देते हो तो कहीं ना कहीं दिक्कत तो होगा ही होगा। चलिए देखते हैं आगे की क्या है न्यूज हम लोगों की। न्यूज अगर पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक कर दिया करो, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दिया करो। लिखा है अगला जो न्यूज है कि काउंसलिंग से अड़सठ हजार पाँच सौ भर्ती के चयनित परेशान। बेसिक शिक्षा परिषद के ये जो न्यूज है ये दैनिक जागरण न्यूज़पेपर में है, हालांकि ये जो है हिंदुस्तान में भी ये न्यूज है और अमर उजाला में भी ये न्यूज है, तो आप कहीं पर भी आसानी से देख सकते हो। लिखा है बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के लिए तीसरे चरण की काउंसलिंग इसी माह होने जा रही है। ये कार्यक्रम घोषित होने से अड़सठ हजार पाँच सौ भर्ती के वे अभ्यर्थी परेशान हैं जो पुनर्मूल्यांकन में उत्तीर्ण घोषित हो चुके हैं। हालत यह है कि अब तक कई अवमानना याचिकाएं भी हाईकोर्ट में दाखिल हो चुकी हैं, अब उनकी सुनवाई होने की उम्मीद है। परिषदीय स्कूलों में अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक अध्यापक के सापेक्ष इकतालीस हजार पाँच सौ छप्पन भर्ती लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण हुए थे। उसके बाद पुनर्मूल्यांकन में करीब छियालीस सौ अभ्यर्थी सफल हुए तो उन्हें भी नियुक्ति दी गई। कोर्ट में मूल्यांकन को चुनौती देने की मुहिम शुरू हो गई है। इसके बाद कोर्ट ने जनवरी 2020 में छत्तीस अभ्यर्थियों को नियुक्ति देने का आदेश दिया। सितंबर 2020 में 103 अभ्यर्थी पुनर्मूल्यांकन में उत्तीर्ण करार दिए गए। वे तब से नियुक्ति पाने के लिए दौड़ लगा रहे हैं। उन्हें उम्मीद थी कि दूसरी लहर थमने पर सबसे पहले उनकी नियुक्ति होगी, लेकिन शासन ने उनहत्तर हजार भर्ती में रिक्त छह हजार पदों के लिए तीसरे चरण की काउंसलिंग कराने का कार्यक्रम घोषित कर दिया है। काउंसलिंग 28 व 29 जून को हो रही है, जबकि नियुक्ति पत्र 30 जून को दे दिया जाएगा। तो कहने का मतलब है कि ये जो तीसरी काउंसलिंग हो रही है, इनसे अड़सठ हज़ार पाँच सौ बच्चों को कुछ उम्मीद थी कि मुझे भी जो नौकरी मिलेगी, तो ऐसे में इन लोगों को जो है परेशानी हो रही है। हालांकि इन लोगों ने जो है याचिका कई सारी जाहिर की है, तो इनकी जल्दी सुनवाई होने की भी उम्मीद है। फिर देखते हैं बच्चे इनका क्या होता है। उसके बाद अगली न्यूज है, स्कूल खोलने के लिए मांगी सहमति। जैसा कि आप लोगों को पता है कि स्कूल वगैरह में ताला लग चुका है और स्कूल में अब जो है सिर्फ जो है पढ़ाई को छोड़कर सारे काम हो रहे हैं, ठीक है, यानी पढ़ाई नहीं हो रही है, बाकी सब कुछ हो रहा है। गाँव में तो वहाँ पे शादी वादी जो है, शादी वगैरह अटेंड हो रही है, जो आए दिन देखने को मिलता है। हालांकि अब जो है सरकार ने या जो है अगर मैं बात करूं यूपी बोर्ड सचिव जो हैं इसकी राय मांग रहे हैं कि स्कूल खोला जाए या ना खोला जाए। तो इसमें लिखा है कि यूपी बोर्ड सचिव ने प्रदेश के सभी संयुक्त शिक्षा निदेशकों से नौवीं से बारहवीं तक के विद्यालयों को खोलने के संबंध में अभिभावकों से सहमत मांगी है। सचिव की ओर से भेजे गए पत्र में कहा गया है कि तेईस जून, अच्छा ठीक है, यहाँ पर मांगी गई है और अगली जो है न्यूज उसी में निकली है कि अड़सठ पॉइंट दशमलव चार प्रतिशत जो अभिभावक हैं वो जुलाई से प्री स्कूल खोलने के पक्ष में हैं, ठीक है। यानी कि जब राय मांगी गई कि कौन-कौन हैं जो ये चाहते हैं कि स्कूल खोला जाए, तो अड़तालीस दशमलव चार प्रतिशत अभिभावक जो हैं वो ये चाहते हैं कि स्कूल खोला जाए और सैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत विद्या अभिभावक जो हैं ये कह रहे हैं कि स्कूल ना खोला जाए। बाकी के जो बचे हुए हैं उनका कहना है कि भैया खोलो चाहे ना खोलो, मुझसे कोई मतलब नहीं है। उसके बाद बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ जो हमारी है वो polytechnic news को लेकर है कि polytechnic में सात कोर्स होंगे स्थगित। प्रदेश के polytechnic संस्थानों में संचालित होने वाले कोर्स के जिनमें कम दाखिले होते हैं उनको स्थगित किया जाएगा। शोध विकास एवं प्रशिक्षण संस्थान आईआरडीटी ने ने जी ग्रुप के पाँच और ए ग्रुप के दो कोर्सों को स्थगित करने की संस्तुति कर दी है। भविष्य में अगर छात्रों का रुझान इन कोर्सों की तरफ बढ़ेगा तो इन्हें फिर शुरू किया जाएगा। आईआरडीटी के निदेशक मनोज कुमार ने बताया कि ए ग्रुप के तीन, डी ग्रुप के एक और जी ग्रुप वाले पाँच कोर्सों में पिछले पाँच सालों में हुए दाखिलों की स्थिति के विश्लेषण के बाद विशेषज्ञों के साथ बैठक की गई थी। इनमें तय किया गया कि जिन कोर्सों से बीते पाँच साल में तीस और तीन सालों में दस प्रतिशत से कम दाखिले हुए हैं उन्हें बंद कर दिया जाए। नए सत्र में स्थगित सात कोर्सों में दाखिला नहीं लिया जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि polytechnic में जो है सात कोर्स जो हैं अब की बार से बंद कर दिए जाएंगे। किस लिए बंद किया जा रहा है? क्योंकि इसमें आवेदन और इसको करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या बहुत ही कम थी। देखो, जो न्यूज आपको अच्छी लगे या आपके काम की जो न्यूज हो उसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि हम बहुत सारी न्यूज़पेपर पढ़ के सारी न्यूज लेकर आते हैं। हो नहीं हो सकता है कि वो आपके डिस्ट्रिक्ट की न्यूज़पेपर में वो न्यूज ना हो, क्योंकि यहाँ पर लगभग सारी डिस्ट्रिक्ट की न्यूज कवर की जाती है। ठीक है, तो उसका स्क्रीनशॉट ले लिया करिए। चलिए अगली जो न्यूज़ है ये है आगरा से न्यूज़ निकल कर आई, ये भी आज ही के न्यूज़पेपर का है और ये आपको हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में मिल जाएगा। ठीक है, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर के आगरा संस्करण में आपको ये न्यूज़ देखने को मिल जाएगी। लिखा है कि बिना फीस के प्रमोट नहीं होंगे छात्र। आगरा से है कि विश्वविद्यालय ऐसे कॉलेजों के छात्रों को प्रोन्नत नहीं करेगा जिन्होंने फीस नहीं दी होगी। छात्रों को प्रोन्नत करने से पहले कॉलेजों को मौका दिया जाएगा। यदि कॉलेज फीस नहीं देते हैं तो उनके छात्रों को रोककर अन्य को प्रमोट कर दिया जाएगा। फीस मिलने के बाद छात्रों को विश्वविद्यालय प्रमोट करेगा। बता दें कि विश्वविद्यालय को लगातार कई वर्षों से परीक्षा शुल्क के लिए संघर्ष करना पड़ता है। हालांकि कुछ चीज़ें हैं जो कॉलेज वाले जो हैं फीस नहीं जमा कर रहे हैं, तो ये कॉलेज वालों के लिए दी गई है कि जिस कॉलेज में यानी जिस कॉलेज की परीक्षा शुल्क नहीं जमा होगी उनके छात्रों को प्रमोट नहीं किया जाएगा और जब वो बाद में जो है शुल्क जमा करेंगे तो बाद में उन बच्चों को प्रमोट कर दिया जाएगा। अगली जो न्यूज है इनको देख लेते हैं। मेरिट कम कर बचे पद भरने से इनकार। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 2015 की पुलिस पीएसी कांस्टेबल भर्ती में खाली पदों को भरने की मांग को अस्वीकार कर दिया गया है। साथ ही 3000 विज्ञापित पदों की कैरी फॉरवर्ड न कर मेरिट घटाते हुए चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति की मांग को लेकर दाखिल सैकड़ों याचिकाओं को खारिज कर दिया है। कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला देते हुए कहा कि यदि नियम नहीं है तो चयनित होने मात्र से ही किसी को नियुक्ति का अधिकार नहीं मिल जाता। सरकार सभी विज्ञापित पदों को भरने के लिए बाध्य नहीं है। हाई कोर्ट पर सुप्रीम कोर्ट के निर्णय बाध्यकारी हैं, इसलिए कोई राहत नहीं दी जा सकती है। यह आदेश जस्टिस एम सी त्रिपाठी ने अजय प्रकाश मिश्रा तथा दो सौ सोलह अन्य याचिकाओं को खारिज करते हुए दिया है। याचिका पर वरिष्ठ अधिवक्ता अशोक खरे, वरिष्ठ अधिवक्ता एच एन सिंह, सिद्धार्थ खरे, मुजीब अहमद सिद्दीकी सहित आधा दर्जन वकीलों ने बहस की। याचियों का कहना था कि वे सभी चयनित हैं। कटाव मेरिट एक सौ इक्यानवे दशमलव छह से अधिक अंक प्राप्त कर सफल हुए हैं। पुलिस भर्ती बोर्ड ने अट्ठाईस हज़ार नौ सौ सोलह सिविल पुलिस व पीएससी कांस्टेबल पदों की भर्ती में सामान्य वर्ग वालों को चार सौ तीन दशमलव छः, ओबीसी को इतना, यानी सारी चीज़ें यहाँ पर कटाव लिख दी गई है। और एक बात अगर हम बताएं तो बहुत ही दिग्गज वकील जो हैं इन लोगों के केस को लड़ भी रहे थे। अशोक खरे अगर हम बात करें, उसके बाद एच एन सिंह, सिद्धार्थ खरे, लेकिन लास्ट में ये कहा गया है कि अगर हम बात करें यहाँ पर जो मेन यहाँ पर निकल कर आया इसका कंक्लूजन कि 2015 की पुलिस पीएससी कांस्टेबल भर्ती मामले में याचिकाएं खारिज हो गई हैं। कोर्ट ने कहा कि चयनित होने मात्र से किसी को नियुक्ति पाने का अधिकार नहीं है। अगर आपको ये न्यूज़ पसंद है या आपके काम की न्यूज़ है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अच्छे से आप इनको पढ़ सकते हो। चलिए उसके बाद अगली जो न्यूज़ है वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय से लेकर है कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में आज नए सत्र पर मंथन करेगी प्रवेश समिति। इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय समेत संगठक कॉलेजों में नए शैक्षणिक सत्र 2021-22 में प्रवेश को लेकर जल्द ही अहम निर्णय लिया जा सकता है। मंगलवार को बुलाई गई प्रवेश समिति की बैठक में इंस्टीट्यूट ऑफ प्रोफेशनल स्टडीज के पाठ्यक्रमों में प्रवेश को लेकर फैसला लिया जा सकता है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने पिछले महीनों नई शिक्षा नीति में विश्वविद्यालयों में दाखिले के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा आयोजित कराने की सिफारिश को मंजूरी दी थी। यह परीक्षा जेईई मेन और नीट कराने वाली नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को सौंपा गया है। अब तक प्रवेश फैसला को लेकर कोई फैसला नहीं लिया गया है। सत्र प्रभावित होने की आशंका जताते हुए इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन ने यूजीसी को पत्र भी भेजा। इसके बावजूद कोई जवाब नहीं मिलने पर अब इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन ने सत्र प्रभावित होने से बचने के लिए खुद ही कवायद जो है वो शुरू कर दी है। तो आज जो है बेटा इतनी सारी न्यूज़ थी, आप लोगों को मैं अगर बता दूं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आज की न्यूज़ थी। तो अगर आज का न्यूज़ अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ आपको लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को शेयर करना है। चलिए तो ठीक है, लाइक कर दीजिए। चलिए मिलते हैं हम लोग अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।